Hi guys, welcome back once again to my channel. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। यूजुअली आपने मेरे पुराने वीडियोस में देखा होगा कि I am quite satisfied with the Tata Nexon and इसकी build quality से भी। जो मैंने अपना ओनरशिप रिव्यू डाला था nexon का एक साल के बाद, उसमें गाड़ी की सारी कमियां और खूबियां भी बताई थी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। बट आज आप लोगों से एक इंसिडेंट शेयर करना है अबाउट tata Nexon एंड ये जानना है कि क्या कोई और भी है जिसके साथ ऐसी सिमिलर प्रॉब्लम आई है। एंड मेरी खुद की कार में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, बट अगर किसी की कार में ऐसी प्रॉब्लम आई है तो हमें पता लगना चाहिए एंड इवन टाटा तक ये मैसेज पहुंचना चाहिए, जो मैंने अपने वीडियो में पहले भी पहुंचाए हैं, जैसा कि कार की विंडशील्ड का सेल्फ क्रैक होना, रेडिएटर होज का निकलना, और ये सेम चीज़ें और लोगों के साथ भी हुई थी एंड अब ये रेक्टिफाई हो चुकी हैं। एज uh, कल एक फेसबुक ग्रुप में पोस्ट आया था nexon के सीवी एक्सल टूटने के बारे में और उसकी वजह से कार का रोल ओवर होना एंड मेजर accident होना, जिसमें एक पर्सन की डेथ हो गई थी एंड एक पर्सन बच गए थे, जैसा कि बताया गया था पोस्ट में। तो उसमें काफ़ी लोगों ने इंक्लूडिंग मैंने ऑब्जेक्शन किया था कि accident रियल है बट स्टोरी बिलीवेबल नहीं है, एज गाड़ी में जो इम्पैक्ट दिखा है वो बस एक साइड में है, जो कि कार के रोल होने का केस नहीं है, जैसा कि आप इन पिक्चर्स में भी देख सकते हैं। एंड फिर वो पोस्ट डिलीट भी हो गया था एज लोगों ने काफ़ी नेगेटिव कमेंट किए थे कि स्टोरी रियल नहीं है और टाटा की कार को डिफेम करा जा रहा है। और फिर जिस बंदे ने वो पोस्ट किया था उसने मुझे कांटेक्ट किया बताने के लिए कि क्या हुआ था। सो मैंने उनसे यही कहा था कि रोल ओवर तो गाड़ी में नहीं हुई है, एज पिक से पूरी तरह क्लियर है, इम्पैक्ट बस एक साइड में हुआ है, इसलिए लोग नहीं मान रहे थे एंड मैं खुद भी नहीं मान रहा हूँ। फिर उसने कहा कि गलती से उसने रोल ओवर लिख दिया था। एक्चुअली उसका मतलब था कि एक्सल ब्रेक हो गया था अराउंड सत्तर से नब्बे की स्पीड में और कार जाके साइड में टकरा गई थी, जिसकी वजह से एक साइड में मेजर इम्पैक्ट हुआ था एंड मेजर accident हुआ था, जैसा कि आप इन पिक्चर्स में देख सकते हैं। यहाँ ये वीडियो बनाने का रीज़न बस ये है कि मुझे एक आइडिया लेना है कि क्या कुछ और लोग भी ऐसे हैं जिनके साथ ऐसा सिमिलर केस हुआ है एक्सल टूटने का। दोस्तों, यहाँ मैं ये टेस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ कि एक्सल टूटने की वजह से accident हुआ है, ना मेरी ये पर्सनल ओपिनियन है, बस ओनर के रिलेटिव ने जो कहा उसे कन्वे कर रहा हूँ। बट इन केस ये सच है तो ऐसे अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट से कैसे बचा जा सकता है, इससे पहले कि एक्सल पूरी तरह से डैमेज हो जाए, इसके बारे में आगे वीडियो में मैंने इन्फॉर्मेशन दी है, जो कि ना सिर्फ टाटा बाकी ब्रांड्स की कार के साथ भी हुआ है। तो आप वीडियो पूरा देखिएगा और अगर ऐसा कुछ हुआ है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, बिकॉज़ ये टाटा मोटर्स तक पहुंचना चाहिए और इस पर काम किया जा सकता है अगर ये लोगों को प्रॉब्लम एक्चुअली हुई है। एंड यहाँ पे आप दूसरे वीडियो में भी देख सकते हैं कि एक दो लोगों के साथ प्रॉब्लम हुई है,
छोड़ो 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 क्लच छोड़ो, बस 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 बस, रहने दो रहने दो रहने दो रहने दो, बस।
ले तीसरा गियर अभी।
ना ना तीसरे में क्यों, तीसरे में मतलब ही नहीं, सेकंड लगा दो ज्यादा ज्यादा, फर्स्ट में ही उठती है गाड़ी तो।
लो।
फर्स्ट छोड़ो जरा एक बार क्लच, बस बस रहने दो रहने दो रहने दो।
पर यहाँ पर जो कार है वो मूव ही नहीं कर रही है। इन केस एक्सल टूटता है तो ये भी पॉसिबिलिटी बन जाती है कई बार। जैसे कि मैंने यूट्यूब पे एक दो वीडियो और सर्च करे, वहाँ पे लोगों ने कमेंट किया हुआ था कि उनके साथ एक्सल टूटने की प्रॉब्लम हुई थी, बट मैं अपने खुद के वीडियो में एक बार देखना चाहता हूँ कि क्या लोगों का फीडबैक है। इसी के साथ मैं एक दो बातें और बताना चाहूँगा कि अगर आपके एक्सल में भी प्रॉब्लम है तो वो आपको इंडिकेशन देना ज़रूर शुरू कर देगा। तो आपको करना क्या है कि पहले वो साइंस चेक करने हैं। एक्सल के कंप्लीट ब्रेक होने से पहले आपको आवाज़ आना शुरू होगी जब भी आप कार टर्न लेगी। आपको ग्रीस दिख सकता है टायर के किनारे पे या फिर कार के नीचे, जो कि रबर बूट के फटने की वजह से हो सकता है, जिसके अंदर ग्रीस रहता है लुब्रिकेशन के लिए। और आपको बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन भी फील होंगे गाड़ी को ड्राइव करते हुए। वाइब्रेशन और ज़्यादा तब फील होंगे जब गाड़ी या तो स्पीड उसकी बढ़ेगी, घटेगी या फिर आप कोई टर्न लेंगे। अपनी कार को जितना हो सके आप ओवरलोडिंग से बचाएं और गड्ढों वगैरह से भी दूर रखें जहां तक पॉसिबल हो सके। एज एक्सल पे भी कार का वेट एंड पैसेंजर का वेट जाता है, और ऐसा नहीं है कि ये टाटा की कार्स के साथ हुआ है और ये और भी कार के साथ हुआ है as reported, like Maruti and Eco Sports and और भी एग्जांपल मिल सकते हैं। यहाँ मैं आप देख सकते हैं कि कैसे आर्टिका का एक्सल भी ब्रेक हुआ है एंड इको स्पोर्ट्स में फ्रंट एंड कोलैप्स हो गया है due to axle breakdown. So guys, मैं बस आपसे इतना कहना चाहूँगा कि आपको प्रिकॉशन लेना है और एबनॉर्मल वाइब्रेशन अगर आपको फील होता है तो गाड़ी रोक के एक बार ग्रीस वगैरह के लिए चेक करें नीचे की तरफ। एंड इसी तरह हम लोग एक्सीडेंट्स वगैरह अवॉइड कर सकते हैं। एंड इन केस आपने भी सिमिलर प्रॉब्लम फेस की है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, चाहे वो किसी भी गाड़ी का ब्रांड हो। मैं आप लोगों को हमेशा कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन दे के कोशिश करता हूँ कि वो इन्फॉर्मेशन आपके काम आए। तो आई होप आपको इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिली होगी।
कोई भी कार हो, चाहे मारुति, टाटा, होंडा, महिंद्रा, फोर्ड, ह्यूंडई या कोई और भी, अपने एक्सल के कंप्लीट डैमेज होने से पहले ही इंडिकेशन से हिंट ज़रूर ले लें। वाइब्रेशन, आवाज़ या टायर के पास ग्रीस दिखे तो ये एक इंडिकेशन है कि एक्सल जाने वाला है। नीचे झुक के गाड़ी को हमेशा एक बार चेक ज़रूर करें। आई होप ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा, तो इसे शेयर करना ना भूलिएगा for the benefit of all. और इन केस आप यहाँ पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलता हूँ मैं, मिलूँगा आपसे एक नए वीडियो के साथ। Till the time, this is me signing off.